सबसे पहले जहेंद आप सबको हाली में हमारा आप सोलकी का ओपरेशन लाउंच बहाता उनिस तारिक से उसके बारे में बहुत संक्षियव में आपको मैं ब्रीफिंग करूँगा पुछले कुछ दिनों से हमको यह लगाजार ख़बर मिल रही थी कि दो टेर्रिस काला कोट के इलाके में यहाँ पे अपनी कतिविदिया बढ़ा के उन्हों ने काम बढ़ा रखा है और उनिस तारिक के रात को हमको यह कंफर्म्ड खबर मिली कि एक पाकिस्तान का हाई रैंक्ट एलिटी टेर्रिस जिसका नाम की कारी है वो जो की काफी समय से रोजाओरी और पुंच के इलाके में अक्टिव था उस वो अपने एक साथी के साथ इस इलाके में ओपरेशन के लिए यहां पे शामिल हुआ है इस खबर के अधार पे तुरंत सारे सेक्योरडी फोसे जहां पे शामिल राश्य राइफल्स जमू कश्पीर पुलीस और बाकी इंटी इजेंसी इन्होंने तुरंत ओपरेशन को कारगर रूप में शामिल किया प्लानिंग की औ और साथी साथ तुरंत अपनी अक्टिविटी शुरू कर दिया नोंने 22 तारीक को करीबन साड़े साड़े आठ वजे आठ वज के 30 मिनट पर दुबारा जनल एरिया काबु कोट जहां पर पहले खबर आई थी इन दो टेर्रेस का दुबारा सूचना मिला कि इनकी यहां पर आठिविदिया चल रही है इस खबर के अधार पर सर्च ऑपरेशन्स लांच किये गए क्यूंकि इस इलाके में जंगल जंगली इलाका है जंगल के लाका है और साथ में कुछ सिविल लुन लोकों के ढोग भी है बड़े तफसील से यहां पर प्लैनिंग की गई थी अधारनक फाइरिंग शुरू होगे यह टेरेस के द्वारा कि सिविलेंस को खत्रा कि सिविलेंस की जान को खत्रा जहांकि वहां पर लेडीज भी थे और बच्चे भी थे जो पार्टी के कमांडर थे कैपन प्रांजल सबसे पहले वह कवर से बाहर निकलके उन्होंने जो ब लगातार टेरेस को इंगेज करते रहे और फायर वरकरार बनाके रखे ताकि वह टेरेस वहां से निकल ना पाए साथ ही साथ बाकी जो कॉलम्स थे जिस ऑपरेशन के लिए तैयारी हालत में थे तुरंत ही वह लाँच हो गए थे और इस लाकी के लिए उन्होंने बिल्ड़ अप करना शुरू कर दिया था कैपन प्रांजल की टीम कब तकरीवन आदे घंडे तक उनको लगातार टर्रेस को घमासान में जवावी हमला बारबार करते रहे इसी समय के दौरान एक बुलेट की वज़े से जो उनको लोगी अपने इनके सर्बे लगी इसके वज़े से उनको शाहदत मिली और उन्हें अ अपना सर्वोच बलिदान दिया पर इस ऑपरेशन का सबसे महतुक पूर्ण हिसा यह था कि उन्होंने बिल्कुल कॉंटाइट को ब्रेक नहीं होने दिया उस लाके की अंडर्ग्रोथ बोल्डर्स बहुत ही मुश्किल टरेन इस सबका एडवांटेज लेके टेरेस जंगल क के अंदर चले गए और लगातार फायर को उन्होंने बरकरा रखा हमारे ट्रॉप्स जिसमें की सामिल है नाइनसेफ और ट्वेसेफ उन्होंने इस कॉंटाक्ट को बना के रखा और टेरेस का सर हमेशा नीचे रखा यह फायर फैटिंग काफी समय तक चलता रहा और इस समय क जवान इन टेर्रेस के नजदीक आए इस प्रक्रिया के दौरान हमारे तीन सोल्जर्स शुरू में धायल हो गये थे उसके बाद बाद में कंफर्म हो गया कि वह अपने चोड की विज़े से उनका साक्रिफाइस हो गया था और यह फायर फाइटिंग कंटिन्यू होता रहा और यह यकीन किया गया कि यह टर्रेस वहां से निकलना पाए जब तक यह ऑप्रेशन आगे बढ़ता रहा करीबन शाम का 1730 बज़े का समय हो गया था और अंदेशा था कि बहुत शिग्र ही अंदेरा होने वाला है और इसके वेज़े से साथ ही साथ एडिशनल टुप्स की अब और प्लानिंग करी गई थी ताकि फिर वहां से कोई निकल ना पाए इसमें हमारे अन्य आरार यूनेट 54 आरार 2SF 63 आरार 9SF सभी ट्रोप्स इंक्लूडिंग जेकेपी नोंने को एस्टाबलिश किया और यकीन किया कि उनकी पूरा अच्छी तरह से इस इस इलाके को क इक्यूप्मेंट जो कि ऑपरेशिंग लिए इस्तमाल किये जा रहे थे उसके साहता से इस इस इलाके पर अच्छी तरह से निग्राई बनी रखी गई और यह एकीन किया कि टेर्रेस्ट वहां से निकल ना पाए 23 तारीक के सुबह फर्स लाइट पर दुबारा सहज की कारवाई को आगे बढ़ाय गया और इसमें करीबन साथ बसके 40 मिनिट पर एक टेर्रेस्ट जो कि उसको अंदर ही था पर निकलने की कोशिश कर रहा था उसको हमारे पारेटर उपर सचिन ने उसको उसको फायर के दौरान सचिन घायल हो गये पर तुरंधी और नाइन सब्सक्राइब कर लिया था और यह फायर को लगातार बनाया रखा गया और करीबन करीबन तीन सो तेरह सो तीस बिज़े तक दूसर टेरेस्ट कर दिया गया इस ऑपरेशन में पांच सूरवीर कैप्टन प्रा लास्ट नाइक संजे बेश्ट जो की हाली में बुद्दल की इलाके में भी टेरेस्ट के साथ ऑपरेशन में ही शामिल हुए थे और पारेट उपस सचन इन्होंने अपना सर्वोच बलिदान दिया इस वे वरी प्रावड अफ दें देफॉट वेल देफॉट हाड और फॉट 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 ब्रदर्स इन्होंने देश के सर्वोच इज़त के लिए और टेरेस्ट के लिमिनेशन के लिए जो सहाधत प्राप्ट किये हम सबको इनसे प्रेड़ना मिलती है और ये यकीन दिलाते हैं आपको कि ये कारवाई आगे भी बरकरार रहेगी ये दोनों ही टेरेस्ट फॉर्ण टेरेस्ट थे जिनमें से एक था जो की क और कारी एक आईडी एक्सपर्ट भी है और बहुत ट्रेंट स्नाइपर भी है काफी विशेष ने स्टूत्रों से ये भी पता चला है कि कारी मास्टर माइंड था सिविलिंद किलिंग्स जो की डांगरी में हुआ था इस साल जैनवरी में भी इसके लावा कानडी के लागे में गोला बारूत युद का समान रिकवर किया गया है जिसे भी यह अंदाजा लाज़ा सकता है कि इन टेरेस्ट की यह प्लानिंग थी कि इस टेरर अक्टिविटीज को यहां पे और बढ़ाया जाए और सिविलन पॉपुलेशन को अंदर देशत फलाया जाए अभी ऑपरेश जो कल जिसकी सक्सेस हासिल हुई है जिसमें यह दोनों टेरेस्ट को मार गराया गया यह एक आपसी ताल मेल जो की जेकेपी भारते सेना और बागी सेक्योरडी एजनसी जो कि इस इलाके में ऑपरेशन कर रहे हैं उसकी एक पहचान है और मैं यकीन दिलाता हूं कि यह प्रक